नमस्कार, apkaakhbar के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। मैं हूँ प्रदीप सिंह। भारत के इतिहास, खास तौर से स्वतंत्रता आंदोलन का इतिहास और उसमें भी खास तौर से कांग्रेस के इतिहास के ऐसे तमाम पहलू, तमाम पन्ने हैं जिनको बताने की बजाय दबाने की कोशिश हुई। इतिहास के उन्हीं की उन्हीं घटनाओं को, उन्हीं उन्हीं कथानकों को बताने की कोशिश हुई जिससे एक परिवार का महिमा मंडन हो सके। अगर कोई ऐसी बात है जो उस परिवार के खिलाफ जा सकती है, जो उस परिवार को अगर ख़राब रोशनी में दिखा सकती है, तो उसको दबाने की, छिपाने की कोशिश लगातार हुई। आप अंदाज़ा लगाइए कि उसके बारे में जानकारी 70-75 साल बाद छन छन कर बाहर आ रही, थोड़ी-थोड़ी, वो भी पूरी नहीं आ रही है और कांग्रेस के पास उसका कोई जवाब नहीं है। आज बात करूंगा ऐसे ही एक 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 जो है वाक़ये की, और वो ये है कि भारत को जब आज़ादी मिल रही थी, 1947 की ही बात है, उससे पहले की नहीं, और आज़ादी से एक दो महीने पहले की बात है, जब भारत का झंडा तय हो रहा था। जुलाई 1947 में संविधान सभा ने सर्वसम्मति से भारत के झंडे का स्वरूप तय किया, उसका डिज़ाइन तय किया, जिसमें आज जो राष्ट्रीय ध्वज है वही स्वरूप था। लेकिन mahatmagandhi को ये पसंद नहीं था। उन्होंने कहा इस झंडे को वो कभी सलाम नहीं करेंगे। और उनका कहना था कि जिस झंडे में चरखा नहीं है उसको वो सलाम नहीं कर सकते। भारत के झंडे की कल्पना चरखे के बिना नहीं हो सकती। और आपको बता दें कि चरखे सहित जो जिस झंडे की कल्पना की बात की जा रही थी स्वीकार करने की, वो कांग्रेस पार्टी का झंडा था। लेकिन बात केवल चरखे की होती तो बात समझ में आती। चरखे के प्रति जो, जो, जो आकर्षण था, जो उनका प्रेम था गांधी जी का, उसके बारे में सबको पता है। उ, उ, और उसमें कोई, कोई बुराई नहीं थी अगर वो चाहते थे कि झंडा हो। हालांकि जो अशोक चक्र है उसको लेकर उनका जो ऐतराज़ था वो, वो बड़ा अजीब सा है। उनका कहना है कि बहुत से लोग कह रहे हैं कि ये सुदर्शन चक्र है, और सुदर्शन चक्र का क्या मतलब होता है मैं जानता हूँ, लेकिन इस मुद्दे को छोड़ दीजिए। उससे बड़ी ऐतराज़ वाली बात, mahatmagandhi और jawaharlalnehru दोनों ये चाहते थे कि भारत के राष्ट्रीय ध्वज पर एक कोने में यूनियन जैक हो, यानी अंग्रेज़ों का झंडा, यानी ब्रिटिश झंडा। अब आप इसकी कल्पना कर सकते हैं जिसके खिलाफ आपने इतनी लंबी आज़ादी की लड़ाई लड़ी, उसी ब्रिटेन ब्रिटेन के झंडे को स्वतंत्र भारत के झंडे में शामिल करना चाहते हैं। और इतना ही नहीं, लॉर्ड माउंटबेटन ने एक सुझाव दिया, एक पत्र भेजा jawaharlalnehru को। वो चाहते थे कि 15 अगस्त और उसके अलावा 9 और ऐसे अवसर, उन्होंने सूची भेजी बाकायदा, भारत का जो राष्ट्रीय ध्वज है उसके साथ साथ यूनियन जैक भी फहराया जाना चाहिए। तो नेहरू जी को ऐतराज़ बाकी पर कुछ नहीं था, केवल 15 अगस्त 1947 पर था। उन्होंने कहा 15 अगस्त 1947 का विशेष महत्व है, उस दिन तो नहीं हो सकता, लेकिन 1948 और उसके बाद के सालों में हो सकता। वो अपने मित्र और ब्रिटेन में भारत के उच्चायुक्त वी के कृष्ण मेनन को उन्होंने चिट्ठी लिखी कि भारतीय उच्चायोग पर भारतीय झंडे के साथ साथ ब्रिटिश झंडा भी फहराया जाएगा। और लॉर्ड माउंटबेटन ने जो सूची दी थी वो मैं आपको पढ़कर सुनाता हूँ कि किस किस दिन के लिए उन्होंने कहा था। 1 जनवरी आर्मी डे, 1 अप्रैल एयरफोर्स डे, 29 मई कॉमनवेल्थ डे, 12 जून ब्रिटेन के राजा का जन्मदिन, 14 जून यूएन फ्लैग डे, 4 अगस्त महारानी का जन्मदिन, ब्रिटेन की महारानी का जन्मदिन, 7 नवंबर नेवी डे, 11 नवंबर रिमेम्बरेंस डे ऑफ वर्ल्ड वॉर और 25 अप्रैल एंजक डे। इसके अलावा 10वां था 15 अगस्त। तो आप इससे अंदाज़ा लगाइए कि माउंटबेटन आज़ादी के बाद भी भारत को एक तरह से उपनिवेश ब्रिटेन का बनाकर रखना चाहते थे। माउंटबेटन ऐसा चाहते थे तो इसमें तो कोई बुराई नहीं है, वो अपने देश के हिसाब से सोच रहे थे, अपने देश के हित के हिसाब से सोच रहे थे। लेकिन हमारे देश के जो कर्णधार थे, jawaharlalnehru इसके लिए तैयार थे, उनको इस पर कोई एतराज़ नहीं था, सिर्फ 15 अगस्त 1947 के अलावा। अब ये बात सुनकर बड़ा आश्चर्य होता है कि भाई अंग्रेज़ों से आप लड़ रहे थे या मिलकर कुछ कर रहे थे। ये मन में आशंका उठना बड़ा स्वाभाविक है। और गांधी जी ने जो किया, जो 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 कुछ छपा हुआ, जो ऐतिहासिक तथ्य है, उसकी बात कर रहा हूँ। गांधी जी ने मुंबई में एक प्रार्थना सभा में कहा कि उनको पता चला है कि कांग्रेस वर्किंग कमेटी ने उनके इस प्रस्ताव को और माउंटबेटन के इस प्रस्ताव को रद्द कर दिया है कि भारतीय ध्वज में एक एक किनारे पर यूनियन जैक हो। क्या स्वरूप उन्होंने सुझाया था भारतीय ध्वज का यूनियन जैक के साथ, उसकी फोटो ये देख लीजिए। और ये है उस खबर की कटिंग। लेकिन उसके आगे भी कुछ कहा गांधी जी ने, कहा कि मैं, मुझे ये खबर सुनकर बहुत दुख हुआ और कांग्रेस के लोगों ने सदाशयता नहीं दिखाई, दोस्ती नहीं दिखाई। ब्रिटेन से दोस्ती की बात 1947 में कैसे हो सकती है? और उन्होंने उससे आगे जाकर कहा कि ब्रिटेन ने ठीक है अत्याचार किए, लेकिन उनके झंडे ने तो अत्याचार नहीं किया।
अब आप दुनिया में ऐसा अनोखा तर्क आपने सुना नहीं होगा। ये केवल mahatmagandhi बोल सकते थे। बाद में उन्होंने कहा कि मेरी मेरी इतनी ताकत नहीं है पहले जैसी। मेरी ताकत होती तो उस झंडे को जो जिसमें चरखा हो उसको स्वीकार कर, करवाता। और उन्होंने कहा इस झंडे को मैं कभी सलाम नहीं करूँगा। ये हमारे देश के कर्णधार थे जो अंग्रेज़ों से लड़ रहे थे, ऐसा हम लोग आज भी मानते हैं। लेकिन उनका आचरण और नेहरू जी, माउंटबेटन से ये नहीं कहा उन्होंने कि जो आप, आपने जो सुझाव दिया है कि भारतीय झंडे में यूनियन जैक भी हो, उससे मैं सहमत नहीं हूँ। उनके शब्दों पर ध्यान दीजिए, बहुत ही महत्वपूर्ण शब्द हैं। उन्होंने कहा कि कांग्रेस में जो नेशनलिस्ट लोग हैं वो इसको स्वीकार नहीं करेंगे, जो राष्ट्रवादी नेता हैं वो इस बात को स्वीकार नहीं करेंगे कि भारत के राष्ट्रीय ध्वज में ब्रिटेन का भी ध्वज शामिल हो। यानी नेहरू अपने को उस तरह का नेशनलिस्ट नहीं मानते थे। तो गांधी ने जब कहा था कि हम लोगों के बीच में अकेला जो है जवाहर ही अंग्रेज़ है, तो बिल्कुल सही कहा था। जिस तरह से अंग्रेज़ों के साथ व्यवहार किया आज़ादी मिलने के समय, गांधी जी कहते हैं, लिखते हैं कि भाई अंग्रेज़ जो है अपनी स्वेच्छा से जा रहे हैं, हमको शासन सौंप कर जा रहे हैं, तो हमको जो है कर्टसी दिखानी चाहिए और इस कर्टसी के नाते अपने राष्ट्रीय ध्वज में यूनियन जैक को शामिल कर लेना चाहिए। दुनिया का इतिहास पढ़ लीजिए, कोई किसी देश में उसके जो भी नेता आज़ादी के आंदोलन में शामिल रहे हों, छोटे बड़े मझोले कोई भी, उनमें से किसी ने ऐसा प्रस्ताव नहीं दिया होगा कि जो जिसने हमको गुलाम बनाकर रखा उसका झंडा हमारे झंडे में शामिल हो। लेकिन ऐसा हुआ, ये बातें बताई नहीं गई। कांग्रेस के लोग दावा करते हैं कि देखिए नेहरू जी को तिरंगे से कितना प्रेम था, उन्होंने जो कांग्रेस के झंडे को राष्ट्रीय ध्वज नहीं बनाया। नेहरू जी को तिरंगे से प्रेम था या नहीं, ये साबित करना तो बड़ा कठिन है, क्योंकि तिरंगे से प्रेम होता तो उसमें यूनियन जैक को शामिल करने की बात नहीं मानते। तिरंगे से प्रेम होता तो इन 10 अवसरों पर, खासतौर से आज़ादी के आंदोलन, स्वतंत्रता दिवस पर 47 के बाद वो इस बात के लिए तैयार थे कि भारतीय ध्वज के साथ जो है यूनियन जैक भी फहराया जाए। उनको चरखे से समस्या थी, चरखे को वो नहीं चाहते थे राष्ट्रीय ध्वज में, और गांधी जी इस हालत में नहीं रह गए थे कि अपनी बात को मनवा सके। ये बात उन्होंने लिखी भी है। 6 अगस्त 1947 को नेहरू लिख रहे हैं, 6 अगस्त 1947, 15 अगस्त से 9 दिन पहले।
कि 15 अगस्त सैंतालीस के अलावा बाकी अवसरों पर, यानी स्वतंत्रता दिवस पर, उसके बाद के यूनियन जैक फहराया जा सकता है। तो उन उन लोगों के बारे में सोचिए जिन्होंने अपनी जान की कुर्बानी दी स्वतंत्रता के लिए, फांसी के फंदे पर चढ़ गए, काला पानी की सज़ा भुगती, उनको ये कांग्रेस पार्टी माफ़ी वीर कहती है वीर सावरकर को। और इनको कौन सा वीर कहा जाएगा? जो तिरंगे में यूनियन जैक को शामिल कराना चाहते थे, जो 15 अगस्त के दिन भी यूनियन जैक फहराना चाहते थे आज़ादी के बाद भी। आप अंदाज़ा लगाइए मानसिकता का। ये एक साइकोलॉजिकल सिंड्रोम होता है, होस्टेज कंडीशंस में ज़्यादा होता है, जिसमें जो अपहरण करता होता है कुछ समय बाद उसके प्रति जो अपहृत लोग होते हैं उनकी सहानुभूति होने लगती है। तो इतने साल की गुलामी के बाद कांग्रेस के बहुत से नेताओं को, जिसमें गांधी और नेहरू दोनों शामिल थे, अंग्रेज़ों से सहानुभूति हो गई थी, उनसे प्रेम हो गया था। और वर्किंग कमेटी के बारे में ये बताया नहीं जाता, मैं मुझे मैं खोजने की कोशिश करता रहा, मिला नहीं कि उस वर्किंग कमेटी में किसने विरोध किया था इसका, इस प्रस्ताव का। उसकी बात कांग्रेस पार्टी आपको नहीं बताएगी कभी। आप मानकर चलिए कि उसमें सरदार पटेल ज़रूर रहे होंगे और विरोध उन्हीं के नेतृत्व में हुआ होगा। उन लोगों की, अब आप समझिए, उन लोगों की स्थिति समझिए कि कांग्रेस वर्किंग कमेटी में ये प्रस्ताव आ रहा है कि भारत के झंडे के साथ यूनियन जैक भी हो। इससे शर्मनाक बात क्या हो सकती है? इससे ज़्यादा अंग्रेज़ों का पिट्ठू बनने के लिए और क्या किया जा सकता है? नेहरू ने ये कहा है, अगर ये यूनियन जैक की बात पर उन्होंने कहा, जब उन्होंने कहा कि राष्ट्रवादी नहीं मानेंगे, तो उन्होंने कहा कि ये लोग, इन लोगों को लगेगा कि अंग्रेज़ों की चमचागिरी कर रहे हैं, और इसमें गलत क्या था अगर वो कहते? तो इससे इन इन बातों से पता चलता है कि क्या किया है इन लोगों ने, कांग्रेस पार्टी के लोगों ने। अंग्रेज़ों से ये लड़ कम रहे थे, उनके साथ ज़्यादा चल रहे थे, उनका शासन बना रहे इस, इसका प्रयास किया। भारतीय लोगों से अपील की गई कि विश्व युद्ध के समय ब्रिटिश फौज में भर्ती हों। ऐसे तमाम उदाहरण मिलेंगे जब आपको लगेगा, ये समझने में मुश्किल होगी कि आज़ादी के आंदोलन के ये जो नायक थे ये दरअसल भारत के साथ थे या अंग्रेज़ों के साथ थे। ये अंग्रेज़ों के नुकसान की कीमत पर भारत का कोई फ़ायदा नहीं चाहते थे। इतनी बात समझ में आती है। इसीलिए आप देखिए कि कांग्रेस का कोई बड़ा नेता, उसको काले पानी की सज़ा नहीं हुई है, उसको फांसी की सज़ा नहीं हुई। इनको जब जेल में भी जब गिरफ्तार किया गया तो महलों में और ऐसी जगहों पर रखा गया जहां पांच तारा सुविधाएं दी गई। जेल इनके लिए दूसरे घर की तरह था।
हर तरह की सुख सुविधा वहाँ उपलब्ध थी। बस कहने को गिरफ्तार थे और जेल में थे। माउंटबेटन और नेहरू की दोस्ती, माउंटबेटन की पत्नी एडविना माउंटबेटन और नेहरू की दोस्ती, ये किसी से छिपी नहीं है। उसकी क्या कीमत इस देश ने चुकाई, ये आज तक उसका आकलन नहीं हो पाया है। नेहरू एडविना के पत्र जो है आज तक क्यों नहीं सार्वजनिक किए गए, ये ये बताने वाला कोई नहीं है। क्यों कांग्रेस पार्टी ने उसको छिपा कर रखा? क्यों नेहरू गांधी परिवार ने उसको छिपा कर रखा? ब्रिटेन की सरकार ने छिपा कर रखा है। कई संदूकों में भरे हुए ऐसे पत्र और डॉक्यूमेंट्स हैं जिनको बाहर आने नहीं दिया जा रहा है। तो हमारी आज़ादी की लड़ाई का, के आंदोलन का पूरा सच आज तक देश को पता नहीं है। उसमें बहुत सी परतें ऐसी हैं, बहुत सी ऐसी जानकारियाँ हैं जो दबाई गई, छिपाई गई और आज भी छिपी हुई हैं। जो कुछ बाहर आ रहा है, जो छपा हुआ है, उनसे आ रहा है। ये पता इसलिए नहीं था कि इसको प्रचारित नहीं किया गया। प्रचारित वही किया गया जिससे इस परिवार का महिमा मंडन हो सके और ये रणनीति बनाकर नियोजित ढंग से किया गया कि पूरी आज़ादी की लड़ाई का श्रेय एक परिवार को जाए। और आ, आज उसका नतीजा है कि हम सब जो है, जो जितना जानते हैं आज़ादी के आंदोलन की लड़ाई के बारे में, उसमें जो भी पढ़ाया गया, जो पढ़ा है, उसको देखकर लगेगा कि इनका सचमुच बहुत बड़ा योगदान था। लेकिन हमारे क्रांतिकारियों के योगदान को कम करके दिखाया गया, जबकि उनका योगदान बहुत बड़ा था। नेताजी सुभाष चंद्र बोस, अंग्रेज़ों को अगर किसी से डर था तो नेताजी सुभाष चंद्र बोस से था, नेहरू, गांधी या और किसी कांग्रेसी नेता से नहीं था। ये सब बातें देश के लिए, भावी पीढ़ी, वर्तमान पीढ़ी के लिए जानना ज़रूरी है। तो ये सच्चाई जितनी जल्दी, जितनी तेज़ी से सामने आए उतना अच्छा है। और अच्छा होगा आज की कांग्रेस के लिए कि इसको डिफेंड करने की कोशिश न करे, इसका बचाव करने की कोशिश न करे, इसको सही ठहराने की कोशिश न करे। देश में जागरूकता बढ़ रही है, राजनीतिक जागरूकता, अपने अतीत के प्रति जागरूकता, उत्सुकता जानने की कि सचमुच में क्या हुआ, क्या हो रहा था, जो हमें बताया गया क्या वो पूरा सच है, पूरा सच नहीं है तो कितना है, तो कितना छिपाया गया। मुझे नहीं लगता कि किसी भी दूसरे देश के आज़ादी के आंदोलन की इतनी बातें इस तरह से छिपा कर रखी गई हों और उसके बाद बड़े-बड़े दावे। तो इस अंक में इतना ही, अगले अंक में फिर मिलेंगे किसी नए मुद्दे के साथ। तब तक के लिए अनुमति दीजिए। आपसे अनुरोध है कि ये चैनल देखिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। नमस्कार।